एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपके सामने एक नए टॉपिक को लेकर जो कि है वास्तु पे। फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि हमें टीवी और ब्रूम किस डायरेक्शन में रखनी चाहिए। अगर आपका वो वीडियो मिस हो गया है तो आप मेरे चैनल पे जाके उसे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि कहाँ पे हमें wall clock या फिर अपनी family photos लगानी चाहिए। Friends, I am Deepak Maheshwari, numerologist and vastu expert. Friends, पहले हम डिस्कस करेंगे wall clock के बारे में। Friends, the best direction for a wall clock to be placed in home is north east, east and north direction. Friends, जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया था, north-east, East और north direction are the pure directions. Friends, north east हमें देता है ऑल अराउंड prosperity, East हमें देता है education, relationship एंड हेल्थ, और North हमारा जोन है मनी और कैरियर opportunities का। अब हमें North-east, East या फिर North की डायरेक्शन या दीवार पे ही wall clock क्यों लगानी चाहिए, इसके पीछे के लॉजिक को जानते हैं। फ्रेंड्स, जब भी हम wall clock लगाते हैं तो wall clock कभी भी स्टैग्नेंट नहीं होती, उसके अंदर एक सेल होता है जिसकी वजह से वो 24/7 टिक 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 चलती रहती है। जब भी हम wall clock को North-east, East या फिर North direction में लगाते हैं तो वो कहीं ना कहीं इन डायरेक्शंस को energize करती है, और जब ये डायरेक्शंस energize होते हैं तो हमें कहीं ना कहीं बेहतर opportunities, good health and career opportunities भी मिलती है। फ्रेंड्स, wall clock कभी भी हमें south या फिर साउथ वेस्ट डायरेक्शन में नहीं लगानी चाहिए, as they are impure directions. और एक और चीज़ फ्रेंड्स, हमें wall clock कभी भी हमारे कमरे के दरवाजे के चौखट पे नहीं लगानी चाहिए। फ्रेंड्स, जैसा कि wall clocks अक्सर हम देखते हैं घरों में दो या चार होती है, और कई बार होता है कि कोई wall clock का सेल बंद हो जाता है और हमें एक या दो दिन तक पता ही नहीं चलता। जब भी हम घड़ी किसी दरवाजे के चौखट पे लगाते हैं और वो wall clock बंद हो जाती है तो इसका indication है कि आपका समय इस घर से पूरा हो गया है, which can be very dangerous sometime. इसलिए हमें दरवाजे की चौखट पे कभी भी wall clock नहीं लगानी चाहिए। फ्रेंड्स, वैसे भी चाहे वो wall clock हो या फिर रिस्ट वॉच, बंद घड़ी कभी भी हमें घर में नहीं रखनी चाहिए। बंद घड़ी का मतलब है opportunities का कहीं ना कहीं रुकना, which is very bad luck. इसलिए हमें घर में कभी भी बंद घड़ी नहीं रखनी चाहिए। अब हम बात करते हैं रिगार्डिंग द photographs की। फ्रेंड्स, photos दो तरह की होती है, एक उन लोगों की जो कि लाइव है और एक उन लोगों की जो कि हमारे पितृ हैं और जो हमें छोड़ के स्वर्गवासी हो गए हैं। फ्रेंड्स, पहले हम बात करेंगे उन लोगों की जो कि लाइव है, जैसे कि हमारे फैमिली मेंबर्स। फ्रेंड्स, हमें हमारी इंडिविजुअल फ़ोटो हो, चाहे फैमिली ग्रुप्स के साथ हो या फिर फ्रेंड्स के साथ हो, ये फ़ोटोज़ हमेशा साउथ वेस्ट या फिर साउथ वॉल पर ही लगानी चाहिए। Friends, as per vastu, south west and south directions हमें देती है स्ट्रेंथ एंड स्टेबिलिटी। हम हमारे रिश्तों में हमेशा स्ट्रेंथ, स्टेबिलिटी और एक टुगेदरनेस देखना चाहते हैं, इसलिए हमें हमारी फ़ोटोज़ हमेशा साउथ वेस्ट या फिर साउथ वॉल पर ही प्लेस करनी चाहिए। And remember the other logic also, जब भी हम हमारी photos south west या फिर साउथ वॉल पे प्लेस करेंगे तो हमारे फेस फेसिंग होगा प्योर डायरेक्शंस में। फॉर एग्जांपल, अगर हमारी photos south wall पे है तो हमारा फेस होगा नॉर्थ की तरफ, और अगर हमारी photos south west की डायरेक्शन में है तो हमारा फेस होगा north-east की तरफ, जो कि प्योर डायरेक्शंस है। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं हमारे पितरों की फ़ोटोज़ के बारे में। फ्रेंड्स, हमें हमारी पितरों की फ़ोटोज़ भी साउथ वेस्ट या फिर साउथ की वॉल पर ही लगानी चाहिए। बट अगर हमने हमारी photos south west पे लगाई है तो हमें उनकी photos south wall पे लगानी चाहिए, या फिर अगर हमारी photos हमने साउथ पे लगाई है तो हमें उन्हें साउथ वेस्ट में जगह देनी चाहिए। ये चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि हमारी photos और हमारे पितरों की photos एक सेम वॉल कभी भी शेयर ना करें। फ्रेंड्स, रिमेंबर, जब भी हम डायरेक्शंस की बात करते हैं तो वो या तो पूरे प्लॉट की होती है या फिर आपके एंटायर फ्लैट की, तो इसलिए directions as per the plot या फिर एंटायर फ्लैट के हिसाब से ही चुने। Friends, now a quick recap. Friends, हमें wall clock हमेशा north-east, East या फिर north direction में ही लगानी है।
और हमें हमारी फ़ोटोज़ या फिर हमारे पितरों की फ़ोटोज़ हमेशा साउथ वेस्ट या फिर साउथ वॉल पर ही लगानी है और हमें हमारी और पितरों की फ़ोटोज़ सेम वॉल पे कभी भी शेयर नहीं करनी है। फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ आपको आज का टॉपिक पसंद आया होगा और अगर आपको आज का टॉपिक पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर कर दीजिए ताकि इस नॉलेज से दूसरे लोगों का भी कुछ ना कुछ भला हो सके। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिए एंड ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कर दीजिए। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ कुछ और यूटिलिटी प्रोडक्ट्स की डायरेक्शंस लेकर के आऊँगा। तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखिए। Take very good care of yourself and thank you very much for watching me too patiently. Thank you.